जय श्री राम, जय हनुमान। आप सबके कमेंट आ रहे हैं अर्जी से जुड़ी हुई वीडियो से कि दीदी हम अर्जी कैसे लगाएँ, हमें अर्जी कब वहाँ जाके बाँध के आनी है, हमारी अर्जी स्वीकार हुई या नहीं। इसलिए मैंने सोचा चलो आप सबके कमेंट्स का रिप्लाई कर देते हैं इस वीडियो से। देखो, सबसे पहले आपको यही क्वेश्चन होता है कि हम अर्जी किस दिन लगाएँ। तो मैं आपको बता दूँ कि हम जब अर्जी हनुमान जी के नाम की लगा रहे हैं तो हम अर्जी मंगलवार और शनिवार को ही लगाएँगे, क्योंकि ये दोनों दिन ही हनुमान जी के होते हैं। तो इस दिन आप अर्जी लगाओगे तो सबसे बेस्ट है। अगर आप कोई ज़्यादा ही इमरजेंसी है तो आप कभी भी आगे पीछे अर्जी लगा सकते हो। दिल में श्रद्धा सच्ची होनी चाहिए, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है श्रद्धा, ये मायने रखती है, बाकी सारी चीज़ें फॉर्मेलिटी हैं। अगर आपकी अर्जी स्वीकार नहीं हुई है तो कोई बात नहीं। कई बार आप बोलते हो हमारी अर्जी स्वीकार नहीं हुई, हम हनुमान जी बंदर सपने में नहीं दिखाई दिया या कोई भी परेशानी, तो कोई बात नहीं, आप प्लीज़ परेशान ना होएं, आप दोबारा से लगाएँ। और अर्जी कब लगानी है, जैसे आपने अर्जी लगाई है एक अगस्त को और आपकी एक महीने में अर्जी स्वीकार नहीं हुई, आपको बंदर नहीं दिखाई दिए, आपकी मनोकामना पूरी नहीं हुई है, तो उसके एक महीने बाद आप अर्जी लगाएं। इतनी जल्दी नहीं कि अभी हमने वन वीक पहले अर्जी लगाई थी, फिर वन वीक बाद लगा दो, फिर वन वीक बाद लगा दो, नहीं, कम से कम आपने एक महीने का गैप देना है। हर कार्य को करने का एक समय होता है, ऐसे नहीं है कि जल्दी जल्दी आप करोगे तो आपका काम हो जाएगा। जब जो काम होना है ना वो उसी टाइम पे होएगा। और जब आप दोबारा से अर्जी लगाओगे तो आपको दूसरा ही कपड़ा लेना है, दूसरा ही फ्रेश नारियल लेना है। जो पुराने वाला नारियल है, जो आपकी अर्जी नहीं लगी है, उस नारियल को आपने किसी भी हनुमान मंदिर में जाके आप रख के आ सकते हो। आपके घर के आसपास कोई भी हनुमान मंदिर है ना, तो वहाँ आप उसको जाके रख के आ सकते हो। हनुमान मंदिर नहीं है तो आप पीपल के पेड़ के नीचे जाके उस उसको नारियल को रख के आ सकते हैं। या तो पीपल का पेड़ या हनुमान जी का मंदिर, दो जगह सबसे बेस्ट है। अर्जी हमेशा बागेश्वर धाम के लिए, हाँ जी, अर्जी हमेशा बागेश्वर धाम के लिए ही लगाई जाती है, किसी और चीज़ के लिए अर्जी नहीं लगाई जाती है। अर्जी बांधने और आहुति देने के लिए पूरे दिन से कुछ अजीब सा महसूस हो रहा है, इसका क्या अर्थ है? कई बार होता है जब हम अर्जी लगाते हैं या कुछ भी हम बांधते हैं, हमारी श्रद्धा इतनी ज़्यादा हो जाती है भगवान में तो हमें इतनी खुशी महसूस होती है, कई बारी कई बारी घबराहट होने लगती है। तो आप डरे ना, ऐसा कुछ नहीं है, आप भगवान की शरण में हो, आप हनुमान जी को याद करो और कोई अनजाने में गलती भी होगी आप उनसे क्षमा मांगे कि हनुमान जी महाराज हम तो आपके नादान बच्चे हैं, हमसे अनजाने में कोई गलती होगी तो हमें अपने नादान बच्चे समझ के माफ़ कर दें। भगवान सबकी सुनते हैं, सबकी मनोकामना पूर्ण करते हैं, बहुत दयालु हैं, बहुत कृपालु हैं। कोई कभी अपने बच्चों का नुकसान करता है क्या? कभी नहीं करते। और सब भगवान के लिए हम सब बच्चे हैं उनके। अर्जी कोई भी कहीं भी लगा सकता है। हाँ जी, ये भी कमेंट में बहुत आता है कि हम नानी के घर हैं, मामी के घर हैं, बुआ के घर हैं, चाचा के घर हैं, पीजी में हैं, जॉब में कहीं दूसरे शहर में है, तो हम वहाँ से अर्जी लगा सकते हैं कि नहीं? कोई भी इंसान कहीं भी इस पूरे देश दुनिया में कहीं पे भी रह के अर्जी लगा सकता है। दिल में श्रद्धा सच्ची होनी चाहिए बस। किसी के बुरे के लिए अर्जी नहीं लगानी है। किसी का बुरा हो जाए, कोई किसी का डिमोशन हो जाए, किसी का डिवोर्स हो जाए, किसी की लड़ाई हो जाए, किसी का झगड़ा हो जाए, इन सब चीज़ों के लिए अर्जी नहीं लगानी है। अपनी अच्छाई के लिए, अपनी मनोकामना के लिए अर्जी लगानी है। अगर जब आप किसी का बुरा सोचोगे ना तो उससे पहले आपका बुरा होएगा, दूसरे का बुरा नहीं होएगा। इसलिए हमेशा अपनी विश पूरी करने के लिए, अपनी मनोकामना पूरी करने के लिए अर्जी लगाएँ। कुछ भी गलत चीज़ के लिए अर्जी ना लगाएँ प्लीज़, क्योंकि इसका आपके ऊपर गलत इफ़ेक्ट पड़ेगा। हनुमान जी बहुत ही नाराज़ होते हैं इस चीज़ से कि ये अच्छाई के लिए अर्जी नहीं लगा रहे, गलत चीज़ के लिए लगा रहे हैं। तो मैं आपको बार बार बोल रही हूँ, किसी की बुराई के लिए अर्जी ना लगाएँ, आप अपने लिए लगाएँ। आपकी कोई भी मनोकामना है, चाहे आपके घर की है, चाहे सरकारी नौकरी की है, चाहे शादी की है, चाहे बच्चे की है, चाहे प्रमोशन की है, चाहे बाहर जाना है आपको, विदेश सेटल होना है, कोई भी जो आपकी मनोकामना है आप अपने लिए अर्जी लगाएँ, दूसरों के लिए, लिए नहीं। अर्जी का मैंने आपको बता दिया, कोई भी कहीं से भी लगा सकता है, इसमें घबराने शर्माने की कोई बात नहीं है। किसी को लव मैरिज भी करनी है तो वो भी अर्जी लगा सकते हैं। ये मैंने आपको पहले ही बता दिया कि अर्जी अगर आपकी स्वीकार नहीं हुई है तो ज़्यादा जल्दी ना करें, एक महीने के बाद दोबारा से अर्जी लगाएँ। और एक ही बारी में, ये भी कमेंट में पूछा गया था कि, कि एक ही बारी में क्या दो तीन बंदे एक ही फैमिली की अर्जी लगा सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल लगा सकते हैं। जब हम एक ही परिवार में एक ही फैमिली में रख के हम नवरात्रि साथ में रख सकते हैं, फास्ट जन्माष्टमी साथ में रख सकते हैं, दो तीन बंदे के जितने भी घर में होते हैं, तो हम अर्जी भी लगा सकते हैं। बस इसका नियम एक ही है कि आपने अलग-अलग नारियल लेना है। तीन जने लगा रहे हैं, जैसे मम्मी पापा भाई या बहन, कोई भी तीन बंदे लगा रहे हैं तो तीनों का अलग-अलग नारियल होएगा, पानी वाला। तीनों बंदों की अलग-अलग मनोकामना होएगी, अलग ही कपड़ा होएगा और सबने अपने-अपने नारियल को अलग-अलग साफ सुथरी जगह पे रखना है। ये सारे नियमों का आपने पालन करना है। नियम आपको पता ही है, फिर भी मैं एक बार दोबारा से बता देती हूँ। नहा धो के साफ़ सुथरे कपड़े पहन के हनुमान जी के आगे जोत जगा के फिर आपने अपनी अर्जी लगानी है। लहसुन प्याज नहीं खाना है, ड्रिंक नहीं करनी, नॉन वेज यूज़ नहीं करना है, अंडा यूज़ नहीं करना है। फिर आप लोग बोलते हो कि हमने सारे विधि विधानों का पालन किया दीदी, हमारी अर्जी स्वीकार नहीं हुई। जब हमसे कुछ गलती हो जाती है तो तभी हमारी अर्जी स्वीकार नहीं होती है। और उदास होने की, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। कोई बात नहीं, एक बारी गलती हो जाती है, हम इंसान हैं तो क्या हुआ, गलती होगी तो आप दोबारा लगा सकते हो अर्जी, तीसरी बारी लगा सकते हो, चौथी बारी लगा सकते हो, लेकिन लगानी है एक महीने के बाद। ज़्यादा जल्दी जल्दी हमें नहीं करना है। कहते हैं ना जल्दी का काम शैतान का होता है, तो आराम से लगाएं आप अर्जी, ऐसा कुछ नहीं है, ज़्यादा जल्दी ना करें। एक महीना का गैप अर्जी लगाने में आप ज़रूर दें, बाकी आपकी मर्जी है। अर्जी हमेशा अच्छी चीज़ों के लिए लगानी है, आपने किसी का भला करने के लिए, किसी के अच्छाई के लिए। ऐसे नहीं है कि हम गलत सलत चीज़ों के लिए अर्जी लगा रहे हैं और ये सारी चीज़ें। किसी का ये भी कमेंट आया था कि दीदी मैं धाम पे गई थी, अर्जी लगा के आई थी, लेकिन हम मेरे पापा मतलब कि ड्रिंक वगैरह कर लेते हैं या नॉन वेज खा लेते हैं, मैं तो नहीं खाती। देखो घर में कोई ना कोई बंदा तो ऐसा होता ही है जो ड्रिंक करता है, स्मोकिंग करता है, एग करता है। उनसे हमें कोई ज़्यादा लेना देना नहीं होना चाहिए, ज़्यादा परेशानी नहीं होनी चाहिए। हमने अर्जी लगाई, हमारी जो मनोकामना है वो भगवान सुनेंगे, क्योंकि हर इंसान के कर्म अलग-अलग होते हैं। आपके कर्म अलग हैं, आपके पापा के अलग हैं, भाई के अलग हैं, बहन के अलग हैं, भाभी के अलग हैं, सबका अलग-अलग किस्मत होती है, सबके अलग-अलग कर्म होते हैं। तो आप परेशान ना होएं, आपकी अर्जी भगवान स्वीकार कर लेंगे। होता है कई बार आजकल नहीं बिना लहसुन प्याज के लोग रहते हैं, ड्रिंक वगैरह भी करते हैं, तो आप परेशान ना होएं, आप दिल से पूरी श्रद्धा से और अच्छे से अर्जी लगाएं, भगवान एक ना एक दिन आपकी ज़रूर सुनेंगे।
हाँ, ये भी बहुत होता है कि अगर जिस सपने में बंदर ना दिखाई दें और फिर उस नारियल का क्या करना है। देखो, अगर आपको सपने में बंदर नहीं दिखाई दिए तो इसका मतलब है कि आपकी अर्जी स्वीकार नहीं हुई है और उस नारियल को आप किसी भी हनुमान मंदिर में या फिर किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे रख के आ जाएँ। बंदर आपको चाहे सपने में दिखाई दें, टीवी में दिखाई दें, फ़ोन में दिखाई दें, अर्जी लगने के बाद या कहीं आते जाते दिखाई दें, तब समझो कि आपकी अर्जी स्वीकार हो गई है। ऐसे ही अर्जी स्वीकार होती है। आपको कहीं भी कहीं से आपको आपके घर में या किसी भी इंसान को, चाहे न्यूज़पेपर में, मैगज़ीन में, किसी भी प्रकार से मतलब कि हनुमान जी का चित्र आपके सामने आना ज़रूरी है। चित्र हो, फ़ोटो हो, वीडियो हो, कुछ भी हो, तभी आप समझो कि हाँ हमारी अर्जी स्वीकार होगी, चाहे बंदर का है, चाहे हनुमान जी का है, चाहे जिस मर्जी का हो, यही नियम है। ट्यूसडे को अगर अर्जी नहीं लगा पाए तो मैं तो हमेशा ये बोलती हूँ कि ट्यूसडे को ही लगाओ। ट्यूसडे को हनुमान जी जल्दी सुनते हैं और हमारी मनोकामना पूरी करते हैं। लहसुन प्याज का बार बार पूछा जाता है कि लहसुन प्याज हम कब तक बंद करके रखना है। जब तक आप रख सकते हो प्लीज़ तब तक बंद करके रखें लहसुन प्याज। जितने दिन आपसे बन रहा है उतने दिन रखें, कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं, क्योंकि आजकल सबके घर में लहसुन प्याज बनता ही बनता है, ये आपको सबको ही पता है, तो इसमें कोई ज़्यादा वो नहीं है, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। और माला का जाप कितने दिन करना है, माला का जाप तो ऐसा है आप जितने दिन करोगे ना उतना अच्छा है। आप एक महीना कर लो, अगर आपसे ज़्यादा नहीं हो रहा ना, ज़्यादा भाग दौड़ नहीं हो रही है, ज़्यादा हम लहसुन प्याज नहीं छोड़ सकते, माला का जाप नहीं कर सकते, आहुति नहीं कर सकते, तो जिस महीने आपने अर्जी लगाई है ना, जिस डेट को लगाई, उस डेट से अगली डेट तक आप माला का जाप करें, आप आहुति दें और आप लहसुन प्याज बंद रखें। सिर्फ एक महीने इन नियमों का आप पालन कर लें और फिर देखो हनुमान जी कैसे आपकी अर्जी स्वीकार कर लेते, कैसे आप दिन दूनी रात चौगुनी कर लेते, जो भी आपकी मनोकामना उसको भगवान जरूर पूरी कर लेंगे। सिर्फ आप एक महीने का नियम बना लें। एक महीने तो देखो कर ही लेना, एक महीने से ज़्यादा तो चलो मैं मानती हूँ कि नहीं होता आजकल बच्चों से या घर में जो कुछ भी लगा लो, नौकरी पेशे वाले हैं सब, इतनी भाग दौड़ मची रहती है लाइफ में, तो एक महीने प्लीज़ कम से कम इस चीज़ का परहेज़ करें। एक महीने के बाद आप जो मर्जी कर सकते हैं। कपड़े आपको पता ही है, अगर अलग-अलग अर्जी लगाने के लिए अगर जब हम मनोकामना के लिए लगा रहे हैं तो भी हमें लाल कपड़ा लेना पड़ेगा, नेगेटिव एनर्जी के लिए लगा रहे हैं काला कपड़ा लेना पड़ेगा, और शादी के लिए लगा रहे हैं तो पीला कपड़ा लेना पड़ेगा। ये तीनों अर्जी आप एक साथ लगा सकते हो, ऐसी कोई परेशानी नहीं है। अगर आपको तीनों ही अर्जी लगानी है, लाल कपड़े वाले भी, मनोकामना वाले भी, नेगेटिव एनर्जी वाले भी, शादी वाले भी, तीनों लगा सकते हो, लेकिन कपड़ा अलग-अलग होना चाहिए, नारियल अलग-अलग होना चाहिए। आप ना इतना ज़्यादा इन सब चीज़ों में मत पड़ा करो कि सेम टू सेम यही चीज़ें होएँ, यही कपड़ा होए, यही नारियल होए, या जब फिर जो वीडियो में बताया गया वही होए। आप दिल से हनुमान जी को पुकारो। हर इंसान अर्जी नहीं लगाता, उसकी भी मनोकामना हनुमान जी पूरी करते हैं, करते हैं ना। सिर्फ हनुमान चालीसा का पाठ करने से भी आपकी मनोकामना पूरी हो जाती है। ज़रूरी नहीं है कि आपने अर्जी ही लगानी है। आप हनुमान जी का संकल्प लेकर हनुमान चालीसा का पाठ करो, ग्यारह दिन का, इक्कीस दिन का, सात दिन, पाँच दिन, नौ दिन, जितने दिन का भी आप कर सकते हो, उससे भी हनुमान जी सबकी मनोकामना पूर्ण करते हैं। आप हनुमान चालीसा पढ़ना शुरू कर दो, फिर देखो आपकी लाइफ कैसे चेंज हो जाती है, कैसे बजरंगबली की कृपा आपके ऊपर बनी रहती है हमेशा, और कैसे आपके सारे सपने सब कुछ पूरा हो जाता है जो भी आपको लाइफ में चाहिए ना।
अगर जब आपको ज़िंदगी में टॉप पे रहना ना, कामयाब होना ना, सफल रहना ना, खुश रहना ना, मैरिड लाइफ में, चाहे ऑफिस में, चाहे कहीं पे भी, तो आप हनुमान जी की मान्यता करो। आप हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाओ, हनुमान चालीसा का पाठ करो, हनुमान जी को मंगलवार दिन प्रसाद लगाओ, इन सारी चीज़ों को आप करके देखो, फिर देखो कैसे आपके सारी मनोकामनाएँ पूर्ण होती हैं। आप ज़िंदगी में सफल ही सफल, सफल ही सफल, कहाँ से कहाँ पहुँच जाते हो। सारे दुनिया में आप ही के नाम का प्रचार प्रसार होएगा। आप हनुमान जी की मान्यता करनी स्टार्ट कर दो, फिर आपको जीवन में ना पीछे मुड़ के नहीं देखना पड़ेगा। मैं आपको बता रही हूँ, आप एक बार करके देखो कितना फ़र्क नज़र आता है आपको। मैंने सारे जो मोस्टली क्वेश्चन थे वो आपके बता दिए, फिर भी आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। जय श्री राम।